हाई इस इस महनिश्टर्मा वेल्कम दो यूट्यूब चानल तो स्टार्ट करते हैं निफ्टी और में निफ्टी अनल्सिस कल के इंट्राइट रिटिंग सेशन के लिए और आप देख सकते हो यहां पर अभी भी इसने कोई डिप कोई जाधा इंट्राइट डिया नहीं है 9400 के असपास एक डिया था पर वापस इसने ऊपर ही क्लोजिंग किया सिंपल एक ट्राइट ब्रेक आउट है निफ्टी में और मुझे लगता है यहां से यह रेश्टन्स तो डेफिनेट्ली क्रॉस करने के चांसे काफी जाधा है यह कैंडल का है 9584 अप्रॉक्सिमेटली टागेट होगे 9600 तके तो बायं डिप स्ट्राटेजी यूज करना है व आप देख सकते हों आपने वीडियो मेरे देखेन नहीं है तो हाप मेरा लास व्यूड़ी बताया है और अधिग है और अभी वी 20000 के आसपास सखें है buy and dip strategy अपनानी चाहिए, 18,500, 18,700 के आसपास कोई भी dip मैलता है, तो काफी अच्छा buy रहेगा, for a target of 19,500 and 20,000, अब discuss करते हैं stocks, मैंने आपको last video में 4 stock दिये थे, Tata Steel मैंने buy दिया था, 289 के उपर, इसमें काफी अच्छा intraday profit बना, बुदूत finance मैंने आपको buy दिया था, इसमें भी एक small profit बना intraday में, PFC मैंने buy दिया था, 77 के उपर, ये भी 78 तब जाके आया, इसमें भी एक small profit बना, Sun Farma मैंने sell दिया था, 443 के नीचे, और ये sell trigger ही नहीं हुआ, तो इसमें कोई position नहीं था, अब discuss करते हैं, कल के दिन में कौनसे stocks पे जाल focus कर रहा है, सबसे पहला stock होगा grassim, grassim अगर आप देखें, इसमें एक fresh breakout दिया है, एक काफी अच्छा pattern है इसमें, और यहाँ पर आप देख, breakout इसमें दे दिया है, अब यहाँ से grassim में 600 प्लस तक के targets हमें देखने को मिल सकते हैं, तो यहाँ से करवन 20-25 रुपे का upside movement हमें देखने को मिल सकता है, तो grassim काफी अच्छा बाय रहेगा, कौन से level पे बाय करना हम आपको telegram channel में बता दूँगा, टेलग्राम चैनल का link मैंने description box में दिया हुआ है, आप टेलग्राम चैनल जॉइन कर सकते हो, next talk होगा HUL, हिंदुस्तान Unilever, अगर आप pattern देखें, यहाँ से बड़ा fall आया था, अब prices देखें, तो अगर आप देखें, 1950 के आसपास एक अच्छा rounding bottom formation एक बना रहा है यहाँ पे, काफी अच्छा pattern है यह, एक bottom formation बना रहा है यहाँ पे, 2000 के उपर close हुआ है, which is a very good sign, 2010-20 के उपर अगर निकलता है, तो यहाँ से 67 रुपे का अच्छा अच्छा moment हमें देखने को में सकता है, so HUL काफी अच्छा buy रहेगा, कौन से level पर buy करना हम आपको telegram channel में बता दूँगा, pattern इसका काफी अच्छा है, यहाँ से एक बड़ा अपको हमें देखने को में सकता है, last stop होगा Bata India, Bata India अगर आप देखें, यहाँ पे trend line रेश्टन से phase कर रहा है बार बार, and 1300 के आसपास close हुआ है, 1300 जोगी एक round off number है, और अगर उसके नीचे जाता है, तो एक बड़ा fall हमें देखने को में सकता है, तो यह trend line बार बार, यहीं पे trend line के आसपासे resistance phase कर रहा है है, 1300 के नीचे एक बड़ा momentum हमें देखने को में सकता है, 20-60 रुपेगा downfall हमें देखने को में सकता है, तो बाटा इंडिया कल के trading session के लिए intradically काफे अच्छा short candidate रहेगा, अगर आप मेरे trades follow कर रहे हैं और अगर आपने कुछ trade किया और कुछ profit कमाया, तो प्लीज comment box में आप comment करके बता सकते हो, कि आपने फॉनसे stock में आपने क्या profit किया, अगर आपको वीओ अच्छा लग रहा हो, कांदी लिक और शेयर आपर वीओ, थैंस लॉट पर वाचिंग द वीओ, शेयर नेक्स वीओ,